नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है तिहासकार पिछले पार्ट में हम बात कर रहे थे हुमाईयू के बारे में जिसमें हमने आपको बताया था कि हुमाईयू मुगल सल्तनत का दूसरा बदशाह था और बाबर का सबसे बड़ा बेटा था और साथ ही हुमायू बड़ा बदनसीब बादुशा भी था क्योंकि उसके भाईयों ने उसका साथ कभी दिया ही नहीं था दोस्तो शेर्शा सुरी से हुमायू का दो बार युद्ध हुआ पहला युद्ध चोसा युद्ध था जो कि 1549 में लड़ा गया था और दूसरा युद्ध कन्नोज का युद्ध था जो कि 1540 में लड़ा गया था और दोनों ही युद्ध में हुमायू बुरी तरह से हार गया था और दोनों ही युद्ध में हुमाईू को अपनी जान बचाने के लिए युद्ध का मैदान छोड़कर भागना पड़ा था तो आज हम जानेंगे कि हुमाईू का आगे का जीवन कैसा रहा जब शेरशा सूरी ने दिल्ली सल्तनत से हुमाईू को बाहर खदेर दिया था और कैसे दोबारा दिल्ली सामराज्ये पर मुगल सल्तनत स्थापित की हुमाईू ने लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को याद दिला दूँ कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आएं तो प्लीज उसको लाइक, सब्सक्राइब, शेर और कॉमेंट भी जरूर करें और हाँ, बैल आइकन प्रेस करना मत भूलना ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको मिलती रहें दोस्तों, शेर शाह सुरी ने जब हुमाईू को दिल्ली सल्तनत से बाहर खदेड दिया, तो हुमाईू सीधा अमर कोट पहुचा उस वक्त अमर कोट के राजा राणा प्रसाद राओ ने हुमाईू को अपने महल में शनन दी, और हुमाईू अपनी पत्नी के साथ कई साल तक महा रहा 15 अक्टूबर 1542 को हुमाईू की पत्नी हमीदा बानों ने अकबर को जन्म दिया, वो भी हिंदू राजा राणा प्रसाद राओ के महल में 15 अकबर बहुत ही छोटा था, जिस वजे से उसको वहीं अमर कोट में ही छोड़कर हुमाईू और उसकी पत्नी को अपने काफिले के साथ आगे सिंद की और बढ़ना पड़ा बाद में अकबर को अकसारी मिर्जा ने गोध ले लिया, अकबर बहुत छोटा था, जिस वजे से उसको अपने साथ हुमाईू नहीं ले जा सका हुमायू की जिन्दगी का यही सबसे बुरा दौर था जब उसके किसी भी भाई ने उसका साथ नहीं दिया था नहीं युद्ध में और नहीं उसको साथ रखने में हुमायू ने तब निर्ने लिया कि वो अपने भाईयों पर अब कोई रहम नहीं करेगा और उनको सबक सिखाएगा फिर सिंध में जाकर हुमायू ने सिंध के शासक आमीर हुसैन उमरानी के पास रहे क्योंकि आमीर हुसैन हुमायू को बहुत इज़त देते थे और सिंध में रहकर ही हुमायू ने हतियार इखटा किये नइ आर्मी बनाई और दूसरे शासकों के साथ गडवन्दन किये और परशिया चले गए परशिया में हुमाईयू का स्वागत किया गया उस वक्त परशिया के शासक शाहात तमास्प थे उन्होंने हुमाईयू को अपनी शर्तों पर शराण दी पहली शर्त ये कि हुमायू को शिया धर्म अपनाना होगा और दूसरी शर्त ये कि शाह तमास्प अपनी सेना युद्ध के लिए तब ही देगा जब वो कांधार को जीत कर शाह तमास्प के नाम करेगा दोस्तो हुमायू को ये सारी शर्ते माननी ही पड़ी 1545 में हुमाईयू ने काबुल और कांधार पर आक्रमन किया और युद्ध जीत कर अपने भाई कामरान मिर्जा से काबुल और कांधार की सत्ता को हतिया लिया और पूरी तरह से अपना कबजा कर लिया दोस्तो शेरशावसुरी, जिसने हुमायू को दिल्ली सल्तनत से बाहर खदेड दिया था, उसकी मौत 1545 में हो गए थी, जिसके बाद उसके बेटे को दिल्ली सल्तनत का शासक बनाया गया, जिसका नाम था इसलाम शाह, उसकी मौत भी 1554 में हुई, तो हुमायू को सबसे बड़ी opportunity मिली दिल्ली सामराज्य पर वापस मुगल सल्तनत स्थापित करने की हुमायू ने मोके का फायदा उठाया और अपनी सेना का कमांडर बैरम खां को बना कर अपनी सेना के साथ 22 फरवरी 1555 को सरहिंद पर आक्रमण करने के लिए निकल पड़ा और वहां सिकंदर शहासूरी को हरा कर वापस दिल्ली पर मुगल सल्तनत स्थापित की हुमायू ने और इसी के साथ 22 फरवरी 1555 को दिल्ली सामराज्य पर मुगल सल्तनत की स्थापना हुई 27 जनवरी 1556 को हुमायू अपने महल के पुस्त काल्या में जिसका नाम दीन पना था वहाँ पुस्तक पढ़ते हुए सीडियों से नीचे गिर गया और उसके सर में चोट आई जिस वज़े से उसकी मौत हो गई हुमायू बहुत ही समझदार और पढ़ा लिखा बादशाह था उसको पढ़ने लिखने का बहुत शोक था कहा जाता है हुमायू को हिंदू जोतिशी विद्धिया में बहुत विश्वास था वो दिन के रंग के हिसाब से कपड़े पहना करता था जैसे रविवार को पिला रंग, शनिवार को काला रंग, सोमवार को सफेद रंग और भी कई दिनों के हिसाब से कई रंगों की कपड़े पहना करता था वो दोस्तो जिस वक्त हुमाईू की मौत हुई उस वक्त अकबर सिर्फ 14 साल का था हुमाईू को उसकी मौत के बाद दिल्ली में हुमाईू टॉम में ही दफनाया गया तो ये था हुमाईू का पूरा जीवन और उससे जुड़ी कुछ अंसुनी बाते अगली बार हम बात करेंगे शेरशा सूरी की जिसने हुमाईव को दिल्ली सल्तनत से बाहर खदेड़ कर दिल्ली सामराज पर सूरी सामराज जिकी स्थापना की तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेर और कॉमेंट भी जरूर करें देखते रहें आपका अपना यूट्यूब चैनल जिसका नाम है तिहासकार